मरने के बाद क्या होता है, मरने के बाद तेरहवीं क्यों मनाई जाती है और मौत के चौबीस घंटे बाद आत्मा वापस घर क्यों आती है और क्या मौत के बाद आत्मा घर पर ही रहती है। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आपके इन सभी सवालों के जवाब देंगे। आप बस वीडियो को आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहिए। नंबर एक, मौत के कुछ घंटे पहले इंसान के धरती से सभी अर्थ सोल चक्कर के डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। अब इसका मतलब यह है कि इंसान से धरती का कनेक्शन टूट जाता है और उसके पाम ठंडे पड़ जाते हैं। नंबर दो, मरने के बाद इंसान का संपूर्ण जीवन जन्म से मौत तक फ्लैशबैक की तरह स्पीड से देखता है और विज्ञान के अनुसार ये सपना करीब सात मिनट का होता है और उसके बाद ब्रेन शट डाउन हो जाता है और इंसान अपने सुनने की शक्ति खो देता है और उसके बाद ही शरीर और आत्मा का जो कनेक्शन होता है वो टूट जाता है और इससे आत्मा शरीर से मुक्त हो जाती है। नंबर तीन, लंबे समय से शरीर में रहने की वजह से वो बॉडी को छोड़ने से मना कर देती है और फिर बॉडी में प्रवेश करने की काफ़ी कोशिश करती है, लेकिन वो सफल नहीं हो पाती। जैसे कि हमारे लिए किसी की मृत्यु को स्वीकार करना मुश्किल होता है, ठीक वैसे ही आत्मा शरीर की मृत्यु को मानने से इनकार कर देती है। नंबर चार, हिंदू ग्रंथों के मुताबिक रात के समय अंतिम संस्कार नहीं करना चाहिए और उसे सूर्यदेव की पहली किरण के बाद ही जलाया जाना चाहिए। अगर किसी का अंतिम संस्कार रात को कर दिया जाए तो उसकी आत्मा प्रेत योनि में प्रवेश करती है, जिसके बाद उसकी बॉडी सदा के लिए हमारे डायमेंशन में भटकती रहती है। नंबर पाँच, मौत के बाद बॉडी को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। अगर रात को बॉडी को घर में रखा जाए तो संपूर्ण परिवार रात सबको दिखाई देते हैं। एक बार दोस्तों बॉडी को रात में अकेला छोड़ दिया गया था, जिसके बाद भारी प्रेतों ने उस पर कब्जा कर लिया और बॉडी ने पूरा गांव जला दिया और तब से लेकर आज तक कोई भी डेड बॉडी को रात के समय अकेला नहीं छोड़ता। नंबर सिक्स, आखिरी समय में दो यमदूत आते हैं और मरने वाले के साथ वो जैसा उसने पूरे जीवन में बाकी लोगों के साथ व्यवहार किया था वैसा ही व्यवहार उसके साथ भी करते हैं। अब अगर मरने वाला अच्छा आदमी था तो वो इसलिए प्राण त्याग देता है, लेकिन पापी इंसान यमदूतों के टॉर्चर से तड़प तड़प कर मरता है। अब अगर मरने वाला अच्छा आदमी था तो वो आसानी से प्राण त्याग देता है, लेकिन पापी इंसान यमदूतों के टॉर्चर से तड़प तड़प कर मरता है। नंबर सात, अब उस आत्मा को यमराज और चित्रगुप्त के सामने लाकर खड़ा कर दिया जाता है और चित्रगुप्त उस व्यक्ति के पाप और पुण्य का लेखा जोखा यमराज के सामने रखते हैं और उसके कर्मों के आधार पर उसे स्वर्ग या नरक में भेजा जाता है। गरुड़ पुराण के अनुसार वैसे कुल छत्तीस प्रकार के नरक है और यहाँ पर बताई गई सज़ा किसी की कल्पना से भी ज़्यादा खतरनाक है। नंबर एट, अगर कोई सुसाइड करता है तो उसे ज़्यादा तकलीफ सहनी पड़ती है क्योंकि उसने निर्धारित समय से पहले ही हार मान ली। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये सब बातें हमें कैसे पता। गरुड़देव जिनका बल अतुलनीय है, वह एक कहानी प्रचलित करते हैं। गरुड़देव स्वर्ग से अमृत कलश लेकर उड़ गए थे, लेकिन उन्होंने अमृतपान नहीं किया और उन्हें बिना अमृत के ही अमरता प्राप्त हुई और यह वरदान होने से श्री हरि नारायण ने प्रसन्न होकर और यह वरदान उन्हें श्री हरि नारायण ने प्रसन्न होकर दिया था। गरुड़ देव तो अमर है और उन्हें नहीं पता कि मृत्यु के बाद क्या होता है, और इसलिए उन्होंने इसका जवाब श्री नारायण से पूछा और इसी जवाब को हम गरुड़ पुराण के नाम से जानते हैं। भगवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा कि आत्मा कभी नहीं मरती, वो बस एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। दोस्तों, आपको ये वीडियो हमारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक अगली नॉलेज भरी वीडियो के साथ।